एक ऐप और मल्टी फ़ायदे आपको मिलेंगे इस ऐप से। और दोस्तों प्लस पॉइंट ये हैगा इस ऐप में कि ना ही आपको इसमें चैनल का लिंक देना है, ना ही किसी वीडियो का लिंक देना है। तो दोस्तों वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, मज़ेदार। इस वीडियो को अगर आपने मिस कर दिया तो बहुत कुछ आप मिस कर देंगे। वीडियो को पूरी देखिएगा, अंत तक देखिएगा, आखिरी तक देखिएगा और आपको बताऊंगा किस तरीके से आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। वीडियो पे बने रहिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी ऐप की तरफ और आपको बताते हैं कैसे इस ऐप को यूज़ करना है। उससे पहले दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपके लिए, आपके चैनल के लिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं अपने ऐप की तरफ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या आएगा, आ जाना आएगा प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आने के बाद में आपको यहाँ पे सर्च करना है मल्टी ब्राउज़र। तो दोस्तों ये वो मल्टी ब्राउज़र नहीं है जो मैं बता रहा हूँ मल्टी ब्राउज़र, वो दूसरा मल्टी ब्राउज़र आएगा। ये इससे रिलेटेड ऐप से रिलेटेड अभी तक शायद ही वीडियो यूट्यूब पे नहीं हैगी। तो दोस्तों मल्टी ब्राउज़र आपको सर्च कर लेना है। मल्टी ब्राउज़र सर्च करने के बाद में आप देख सकते हैं मैग्नीफाई के नीचे वाला आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाला ऐप आपको डाउनलोड करना है। मैं ऑलरेडी पहले से कर चुका हूँ। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये ओपन का ऑप्शन आ जाएगा। जब आप डाउनलोड कर लेंगे तो ओपन आपको यहाँ से कर लेना है। तो दोस्तों जैसे ही आप ओपन करेंगे कुछ इस तरीके के छः टैब आपके सामने खुल के आ जाएंगे। तो अब आपको इसको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको तरीका इस, इसमें समझाने वाला हूँ। तो आपको सिंपली करना क्या है, आप यहाँ पे स्टार्ट का बटन देख सकते हैं, यहाँ पे स्टार्ट ब्लू कलर से लिख के आ रहा है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर होगी लेकिन वीडियो आपके बहुत ही काम की हैगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐप के इंटरफेस में कहीं भी जो है लिंक डालने का ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको, आपको सिर्फ सर्च बेस पे ही इसको काम में लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं गूगल खुल गया है। यहाँ पे यहाँ पे आपको सर्च करना है यूट्यूब। दोस्तों मैं दो टैब में आपके करके समझा दे रहा हूँ क्योंकि छः में करूँगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो मैं यहाँ पे दो में ही आपको करके समझा दे रहा हूँ। दोस्तों यहाँ से आप अपनी प्लेलिस्ट भी का भी वॉच टाइम बढ़ा सकते हैं क्योंकि प्लेलिस्ट यहाँ पे आपने रात में लगा के छोड़ दिया, सारी वीडियो चाहे हज़ार वीडियो आपकी और रात भर चलती रहेगी। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे करना क्या आएगा, यहाँ पे मैंने सर्च कर दिया आएगा और यहाँ पे मेरे को सर्च कर लेना है यूट्यूब। यूट्यूब सर्च कर देना है मेरे को सिंपली यहाँ पे। इस पर ही मैं यहाँ पे यूट्यूब सर्च कर देता हूँ सर्च बार में। इन दोनों मैंने यूट्यूब सर्च कर लिया है। उसके बाद देखिए दोस्तों आपको करना क्या आएगा, थोड़ा सा नीचे आ जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यूट्यूब ये आपको दिखाई दे रहा है। दोनों में मैं यूट्यूब खोल लेता हूँ। जैसे मैं कर रहा हूँ ठीक इसी तरीके आपको छः टैब में कर लेना है। मैं छः नहीं करके दिखाऊंगा, मैं आपको दो में ही समझा दे रहा हूँ जिससे कि समय बच जाए और आप समझ भी जाएँ। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आ गया ये यूट्यूब। यहाँ से आप यूट्यूब आप कैरी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या आएगा, यहाँ पे आपको अपना चैनल सर्च करना है, जिससे कि आपका चैनल सर्च में सबसे टॉप पे आए, जैसे मेरा आ रहा है। अभी देखिए मैं आपको दिखाता हूँ मेरा चैनल कितनी नीचे था, मैंने इसी ऐप से अपने चैनल को सर्च में कितनी ऊपर ले आया हूँ। तो मैं अपना चैनल सर्च करके आपको दिखाता हूँ। ये मैंने अपना चैनल सर्च कर लिया, देख सकते हैं दोस्तों मेरा चैनल कितनी ऊपर आ गया है। बस एक ही दो से नीचे हैगा, ये दो बंदों से नीचे मेरा चैनल हैगा। इससे पहले जब मैंने सर्च किया था तो दोस्तों कम से कम काफ़ी नीचे मेरा चैनल था। अभी सिर्फ ये दो दिनों में मेरा चैनल देखिए कितनी ऊपर आ गया है। दोस्तों इसी तरीके आप भी अपने चैनल को सर्च में ऊपर ला सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। देख सकते हैं ये सिर्फ सर्च बेस पे ही ये ऐप काम करती हैगी। उसके बाद दोस्तों करना क्या आएगा आपको, आप सिंपली अपने चैनल के लोगों पे क्लिक कर देना हैगा, ये आपका चैनल यहाँ पे खुल के आ जाएगा। अब दोस्तों अगर यहाँ से आपको अपनी प्लेलिस्ट चलानी है तो दोस्तों प्लेलिस्ट आप कैसे चलाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे आप YouTube में जाते हैं इधर वाल, वैसे ही आप YouTube में इधर वाल थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, उसके बाद आपको एरो को निशान मिलेगा। एरो को निशान जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर प्लेलिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। तो मैं एक को खोल के दिखा देता हूँ आपको। जैसे ही मैं ओपन करूँगा अपनी प्लेलिस्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी दोनों प्लेलिस्ट आ चुकी है। मैं चाहूँ अपनी प्लेलिस्ट चला सकता हूँ, एक में उनतीस वीडियो, एक में सोलह वीडियो है। तो दोस्तों यहाँ से मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, मेरे को प्लेलिस्ट नहीं चलानी है। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से कोई भी अपनी YouTube की वीडियो जो है यहाँ से मैं चला सकता हूँ, अपना वॉच टाइम और व्यूज़ दोनों ही इंक्रीज़ कर सकता हूँ बड़ी ही आसान तरीके से। दोस्तों आप भी ऐसे ही कर सकते हो। देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन ऐप हैगी, कहीं पे कोई भी लिंक नहीं डालना हैगा, सिर्फ आपको जैसे YouTube में जैसे लोग सर्च करते हैं सिर्फ उसी तरीके से सर्च करके इसमें आपको वॉच टाइम और जो है अपना व्यूज़ जो है इस पर लाने हैंगे, अपने चैनल को सर्च में लेके आना है सिर्फ सर्च बेस पे। उसके बाद दोस्तों और मैं कुछ सेटिंगें आपको बता देता हूँ। अगर मान लीजिए जैसे कि आपने ये वाली वीडियो को ओके कर दिया, इस पर मान लीजिए पाँच मिनट इक्कीस सेकंड की है, तो पाँच मिनट इक्कीस सेकंड बाद अगर ये दोबारा मेरे को रीलोड करनी है तो वो वो चीज़ हम कैसे कर पाएंगे, उसके लिए सिंपल आपको करना क्या आएगा, यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना आएगा। थ्री डॉट पे जाने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटो रिलोड यहाँ पे लिख के आप मिलेगा सेटिंग के नीचे, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे टाइमिंग का आ जाएगा ऑप्शन। तो यहाँ पे जैसे कि मेरी पाँच मिनट की वीडियो है, ठीक है, तो मैंने साढ़े पाँच मिनट यहाँ पे लिख दिया, कर दिया, उसको ओके कर दिया। ओके करने के बाद में यहाँ पे आप रिलोड का बटन आप ऊपर देख सकते हैं, इसको आपको क्लिक कर देना है। तो ये रीलोड यहाँ पे देख सकते हैं पाँच मिनट तीस सेकंड बाद ये ऑटोमेटिक रीलोड मेरी वीडियो हो जाएगी। आपकी छः वीडियो अगर लगाते हैं, कितनी भी वीडियो अपनी प्लेलिस्ट लगाते हैं तो उसी हिसाब से आप यहाँ पे टाइम रख दीजिए, तो आपकी जितनी भी आपकी प्लेलिस्ट रहेगी वो बार बार रिलोड होती रहेगी और आपकी वीडियो कंटिन्यू चलती रहेगी। जैसे आपने सपोज कर लिया कि आपकी एक प्लेलिस्ट जो है ये जो है तीन घंटे की है, ठीक है, तो तीन घंटा यहाँ पे आप सेट करके अपनी प्लेलिस्ट ऑन कर दीजिए छः टैब में, तीन घंटे बाद आपकी वीडियो ऑटोमेटिक रिलोड हो जाएगी आपकी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट।
तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं। और दोस्तों दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ से आप अपने ये अपने टैब का पैटर्न भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं छोटा बड़ा भी आपको करना है, जैसे नीचे एक सिंगल बड़ा आ गया तो ऊपर चार पांच छोटे आ गए, इस तरीके से भी आप अपना पैटर्न कर सकते हैं, बड़ी आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों एक ये छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को। मैं आपके लिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आता रहता हूँ। दोस्तों एक बार इस ऐप को यूज़ ज़रूर करिएगा, आपके बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है ये ऐप।